Hello everyone, welcome back to the AdelExpert Channel तो इस वड़े में हम बात करने वाल है कि किसी भी app में exit dialogue box कैसे create करते हैं मिन्स जैसे कोई backpress करता है तो exit dialogue जो show होता है वो कैसे create करते हैं तो सबसे पहले हम Android Studio में आ जाते हैं यह जो project दिखाए देर आपको new project का option है इस पर हम click कर देते हैं तो जैसे हम new project पर click करेंगे यहाँ से आपको empty activity को choose करना है and next button पर click कर देना है और यहाँ से मैं application का name देता हूँ, dialogue Apps और यहाँ से आपको finish पर click कर देना है और धान में रखना है आपको language को Java ही select करना है अभी मैं finish बटन पर click कर देता हूँ तो जैसे हम finish बटन पर click करेंगे तो यहाँ पर gradle build start हो जाएगा तो हम gradle build finish होने तक wait करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर gradle build finish हो चुका है और यहाँ पर show भी हो रहा है indexing dependencies तो अभी हमें क्या करना है home activity में आ जाना है जो भी आपका app का home activity रहेगा तो जो हमने अभी activity create किये इसका home page है main activity तो इसके java code में हम आ चुके है और यहाँ पर आपको क्या करना है एक method implement करना है तो ctrl o press करना है तो मैं यहाँ से ctrl o press कर देता हो और यहाँ पर आपको link देना है on back press तो मैं यहाँ से on back press आप देख सकते हो यहाँ पर जैसे हमने on back यहाँ पर create किया है तो यहाँ पर method आ चुके तो आपको ok पर tap कर देना है तो जैसे हम ok पर tap करेंगे तो on back press की method आ जाएगी यहाँ से आपको क्या करना है आपको dialogue show करना है ठीक है exit का तो इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ से alert dialogue method select कर देंगे तो मैं यहाँ से name दे देताओ alert dialogue and यहाँ से alert dialogue का आपको name का दे देना है builder ok तो सबसे पहले में alert dialogue dot builder and name दे देंगे हम builder is equal to new alert dialogue builder ok इसके बाद आपको क्या करना है जिस activity में हो उस activity का name आपको लिख देना है तो मैं हूँ main activity में तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ main activity dot this and इसको semicolumn से इसको close कर देना है इसके बाद आपको builder यह जो है इसको आपको select करना है क्यूंकि हमने alert dialogue को इसको define कर दिया है तो मैं यहाँ से select कर देता हूँ builder तो आप देख सकते हैं जो builder है यहाँ पर आ चुका है तो इसका हमें title भी देना होगा तो title में हम application का name देदेंगे इसलिए हम लिखेंगे builder dot set title यहाँ से आपको pass कर देना है r.string.app name जो भी आपका name रहेगा वो हमारा title हो जाएगा and semicolumn से इसको close कर देना है इसके बाद आपको builder provide करना है builder dot set icon जो भी हमारा app का icon रहेगा वही हम icon को यहाँ से select कर देंगे इसलिए हमने यहाँ पर लिख दिया builder dot set icon r. कहा से लेंगे हम nip map से and जो भी हमारा launcher रहेगा means app logo रहेगा उसको हम select कर देंगे ic launcher इसके बाद हमें क्या करना है एक message भी show करना होगा user को builder dot set message तो उसमें हम क्या लिख देंगे string में do you want to exit हम एक बार पूछ लेंगे तो do you want to exit इसके बाद आपको क्या करना है enter कर देना यहाँ से set cancelable भी हमें यहाँ पर click कर देना है तो अगर कोई user false या फिर yes पर click करेंगा उसके without कहाँ पर भी click करेगा तो cancel नहीं होना चाहिए इसलिए हमने यहाँ से false provide कर दिया dot set positive button dot set positive button तो अगर s पर कोई click करेगा तो इसलिए मैं code link देता हूँ अगर कोई yes पर click करेगा तो क्या होगा तो हमें यहाँ से provide कर देना है method new dialogue interface तो इस method को आपको select कर देना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर dialogue interface का खुद बखुद यहाँ पर code आ चुका है तो हमें क्या करना है अगर कोई positive button पर click करेगा तो हमें provide कर देना है finish तो यहाँ से आपको select कर देना है finish option ओके यह तो हुआ positive button के बारे में अभी हम क्या करेंगे dot set negative button भी हमें यहाँ से select करना होगा तो इसलिए में यहाँ पर dot day देता हूँ dot set negative button और इसमें हम provide कर देंगे no अगर कोई no पर click करेंगा तो यहाँ पर again हमें code लिक ना होगा new dialogue interface तो यह होने के बाद आपको यह से क्या provide करना है dialogue interface dot cancel तो आप देख सकते हो अभी हमने dot set positive के लिए भी लिख दिया है and dot negative के button के लिए भी लिख दिया है बट यहाँ पर error शो हो रहा है तो इस error को close करने के लिए आपको क्या करना है semi columns को close कर देना है and इसके बाद आपको थोड़ा सा code लिखना है alert dialogue का alert dialogue यहाँ से आपको name दे देना है alert dialogue is equal to builder dot create and यहाँ से आपको यह जो alert dialogue है उसको show कर देना है alert dialogue dot show तो अभी हमारा completely जो भी coding का part है हो हो चुका है अभी हम इस app को run करके देखते है and यह completely अच्छे से work करता है कि नहीं देखता है हम देखेंगे अभी तो चलिए इसको run करते है जल्दी से तो मैं अभी mobile device को connect कर देता हूँ तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा mobile device connect हो चुका है OPPO RMX811 अभी मैं run app पे क्लिक कर देता हूँ तो जैसे हम run app पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे gradle build का process start हो जाएगा तो हम gradle build finish होने तक wait करते है तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे message आ चुका है gradle build finish in one minute और यहाँ पे message भी शो हो रहा है launching succeed का तो हमारे mobile device में थोड़ी दिर में app launch हो जाएगा अभी launch हो रहा है तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे project का नाम आ रहा है dialogue apps का अभी हम क्या करेंगे beck पे click करेंगे फिक है जैसे हम back पे click करेंगे तो यहाँ पे हमारा देख सकते हो यहाँ पे हमने app name implement किया था dialogue apps वही show हो रहा है झू हमने icon select किया था हमारा icon भी show हो रहा है आट जह हमने यहाँ पे लिखां था do you want to exit वही यहाँ भी show रहा है जो हमने दो बटन इंप्लिमेंट किये थे, सेट पॉजिटिव बटन का येस एंड नो का, तो अगर कोई S पे क्लिक करेगा, तो वो डाइरेक्ट फिनिश हो जाएगा, मिंस वो एप से डाइरेक्ट बाहर चला जाएगा, तो हम S पे क्लिक करते हैं, तो जैसे हमने S पे क्लिक कर दिया, तो हम एप से बाहर आ चुके, तो इस तरह के से आप अलट डायलोग को create कर सकते हो, एंडर स्टूडियो में, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद दाए, तो प्लीज इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना, हमारी चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सस्क्राइब कर देना, तो मिलत अगर ले नए वीडियो में, तब तक ले जहिन, जे भारत!